विश्व के लिए स्वास्तिक है परन्तु सेम हिटलर के लिए क्या था इसके पीछे खड़ी आत्मा से यदी परिचा करना है तो 2000 साल की सीनिया चड़नी पड़ेंगी नाजी जर्मनी एक मातर ऐसा देश नहीं था जो इस चिन्न का प्रियोक कर रहा था मैक्स मुलर स्वास्तिक शब्द के प्रियोक से ग्रोधित थे क्या हिटलर के उपर भारत या हिंदू परमपरा का इतना प्रभाव था इतिहास को बदला गया और कैसे जीजस क्राइस्ट स्वैम एक चर्मन थे असली अर्थों में यह संगर्ष जीजस क्राइस्ट और सामयवाद के बीच में है हिटलर वो नास्तिक था जो गौड का अस्तित्व पोप ने इनके पत्र को पढ़कर भी अन देखा था उस समय का मीडिया हिटलर के इस चिन्न को क्या कह रहा था जिसका ओरीजन स्वास्तिक की कुरूरता में खो गया यहां जो फ्रीज एक क्रियेटिव वर्प पसको ड़ोय तदीश था स्वास्ति और ये पीस्वी सदी का सबसे बड़ा धोका था जिसे समझना पराधीनता में जकड़े एक सामान्य भारती के लिए जंबा में था और स्वास्तिक साथ के ठारासो सततर में फटारासो क्यावन में सत्रासो ठान में ही पारादीनता में झाल झाल